नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines Bihar और मैं हूँ आपके साथ प्रियांक सौरभ। पुलवामा हमला आपको तो याद ही होगा। 14 फरवरी 2019 को जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले में हुए इस हमले में 45 सीआरपीएफ के जवान मारे गए थे। इस हमले को याद कर आज भी देशवासी जो हैं वह उन वो उनके अंदर का जो दर्द है वह छलक पड़ता है। आखिर पुलवामा हमला एक साल लगभग इस हमले को हुए होने वाले हैं, 14 फरवरी को एक साल हो जाएगा, लेकिन इसको लेकर कई खबरें ऐसी आ रही है जो कहीं ना कहीं आपको अंदर तक झकझोर देगी। इसमें मारे गए सैनिकों को लेकर ऐसी खबरें आ रही हैं। कहा जा रहा है कि सैनिकों परिवारों को किसी भी तरह की सुविधाएँ नहीं मिल रही है, ऐसी खबरें लगातार आ रही है। इसी बीच अब Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव, जो कि फिलहाल रांची के रिम्स में हैं, इलाजरत हैं, उन्होंने पुलवामा हमले को लेकर सरकार को कोसा है। उन्होंने सैनिक के माध्यम से एक ट्वीट किया है। उन्होंने इस पर यह बताया है, आप देखिए किस तरीके से उन्होंने एक खबर को ट्वीट किया है, जिस खबर में आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, पुलवामा का एक साल, शहीद की पत्नी लगा रही गुहार, अब तो सुन लो सरकार। ये खबर है और उसके बाद उन्होंने कैचवर्ड दिया है कि न पुलवामा हमले की जांच और न ही शहीदों के मदद, शहीदों के परिजनों को मदद। यानी लालू प्रसाद यादव जो हैं वो उन्होंने कहा, ये सीधे सीधे कह दिया है कि पुलवामा हमले की आज तक ना तो जांच हुई है और न ही जो इनके परिवार जो शहीद हुए हैं उनके परिवारों को मदद मिल रही है। तो कहीं ना कहीं पुलवामा हमले को लेकर लालू प्रसाद यादव ने एक बड़ा प्रहार किया है सरकार पर। लगातार सोशल मीडिया पर लालू प्रसाद यादव एक्टिव रहते हैं। फिलहाल सजा याफ्ता है चारा घोटाला के मामले में और रांची के रिम्स में भर्ती है। मगर उनका यह जो ट्वीट है वो कहीं ना कहीं एक बड़ा निशाना माना जा सकता है Bihar की राजनीति के लिए, देश की राजनीति के लिए, क्योंकि लालू प्रसाद यादव पुलवामा हमले पर बोलते हुए दिख रहे हैं। सोशल मीडिया के माध्यम से उन्होंने हमला किया है। आपको बता दें कि 14 फरवरी 2019 को पुलवामा में आतंकी हमला हुआ था। आतंकी हमला यूं कहें कि जो काफिला जा रहा था, सीआरपीएफ के जवानों का जो गाड़ियों का काफिला जा रहा था, उस पर अटैक हुआ था, ब्लास्ट हुए थे, जिसमें हमारे 45 जवान शहीद हो गए थे, करीब 40 जवान हैं वह घायल हो गए थे। तो इस हमले के बाद फिर सरकार ने कड़ा कदम भी उठाया था, एयर स्ट्राइक भी हुआ था। इस घटना की जिम्मेदारी जो है जैश ए मोहम्मद आतंकी संगठन ने भी ली थी। तो इन तमाम चीज़ों को लेकर सियासत भी तेज हुई थी, कई लोगों ने इसको लेकर कई सारे आरोप भी लगाए और एक बार फिर से जब इसको, इस घटना को घटित हुए एक साल होने को है, तो ऐसे में यह एक बड़ा सवाल कि आखिर सैनिकों को जो सुविधाएं हैं, सैनिक के परिवारों को जो मर चुके हैं सैनिक, उनके शहीद जवानों के परिवारों को सुविधाएं क्यों नहीं मिल रही है, ऐसी खबरें जो है कहीं ना कहीं दिल को झकझोर रही है। तो इसी बहाने लालू प्रसाद यादव ने सरकार को कोसा है। तो देखने वाली बात होगी कि लालू प्रसाद यादव के इस ट्वीट का क्या कुछ असर होता है। तमाम चीज़ें हम आपको अपडेट करा रहे हैं। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।